तो पाकिस्तान के क्रिकेटर्स का IPL में खेलने का सपना जल्दी पूरा हो सकता है क्योंकि हाल फिलाल में कई ऐसी घटनाए हुई हैं जिन से ये संकेत मिल रहे हैं कि IPL 2022 में एक बार फिर से पाकिस्तान के खिलाडी खेलते वे दिखाई दे सकते हैं आपको बता दें कि पाकिस्तान के खिलाडियों ने IPL के सिर्फ पहले सीजन में हिस्सा लिया था हला कि पाकिस्तान के कॉमेंटेटर्स काफी लंबे समय तक IPL का हिस्सा रहे थे तो वहीं अब एक बार फिर से पाकिस्तानी खिलाडियों के IPL खेलने की खबरें जोर पकड़ र खेलने के लिए पाकिस्तान जाएगी तो अगर BCCI और PCB के बीच में बातचीत इतनी दूर तक पहुँच चुकी है तो यकीन यहाँ पर IPL को लेकर भी कोई ना कोई बात जरूर हुई होगी तो वहीं जो दूसरी सबसे बड़ी वज़ा है वो यही कि अगले सीजन से IPL में 10 टीमें हिस्सा लेने वाली हैं और अगले सीजन से 5 Overseas खिलाडियों को Playing 11 में शामिल किये जाने का फैसला भी किया जा सकता है ऐसे में Quality of Cricket को Maintain करने के लिए पाकिस्तान के खिलाडियों को भी IPL में शामिल किया जा सकता है वहीं जो तीसरी और सबसे बड़ी वज़ा है वो है दोनों ही टीमों के खिलाडियों के बीच की Bonding हमने देखा था कि कैसे मैच के बाद दोनों ही टीमों के खिलाडियों एक दूसरे से बातचीत करते वे दिखाई दिये थे जहां विराट कोली ने बाबर आजम और मुहमद रिजवान की खूब तारीफ करी थी और अगर सच में ऐसा होता है तो क्या ये एक अच्छा फैसला होगा या नहीं आप लोग अपनी राहे में दे सकते हैं कमेंट बॉक्स के जरिए